अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Waseem Shahzad, welcome to a new video. I hope कि आप सब खैरियत के साथ होंगे। तो इसी के साथ आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो I am here with a QnA video. तो आप लोगों ने काफ़ी सारे क्वेश्चन किए थे, अगर आप में से अक्सर को नहीं पता तो मैंने एक वीडियो पहले बनाई थी कि मैं क्वेश्चंस के आंसर्स दूंगा, आप अगर कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो। काफ़ी लोगों ने क्वेश्चन पूछे, उनके लिए शुक्रिया कि उन्होंने मेरे लिए टाइम निकाला, और जिन्होंने नहीं पूछे उनके लिए भी शुक्रिया, तो क्योंकि उन्होंने मेरा टाइम बचाया। तो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं एक बात कहना चाहूँगा कि अगर किसी के क्वेश्चन का आंसर मैं ना दे पाऊँ तो उसके लिए भाई पहले ही माजरत कर रहा हूँ, शायद कोई कमेंट वगैरह रह जाए तो। लेकिन मैंने जहाँ जितने मैंने कमेंट्स पढ़े थे पहले, मुझे इतना पता कि अगर जितने के मैं आंसर दूंगा ऑलमोस्ट सबके क्वेश्चंस के आंसर्स कवर हो जाएंगे, लेकिन फिर भी अगर किसी का रह जाए तो उसके लिए मैं दिल से पहले ही सॉरी कर लेता हूँ ताकि बाद में गिला कोई ना रह जाए। तो स्टार्ट करते हैं, शायद इसके लिए टाइम काफ़ी ज़्यादा लग जाए। तो first क्वेश्चन है फ़ायज़ा का किचन, आपकी एज क्या है? जी तो मेरी एज 20, इस ये साल ख़त्म हो गया तो मैं 20 को हो जाऊँगा। उसके बाद गुलशन व्लॉग्स, आपकी हाइट क्या है? तो मेरी हाइट है 5.5 फीट, यानी कि 5 फीट 5 इंचेस। अच्छा, क्या आप शाउट आउट देंगे? अगर आप कहती हैं तो मैं दे देता हूँ, राबिया अदनान। लेकिन मैं पहले ही कह देता हूँ कि जिन लोगों ने इधर प्रमोशन के लिए कमेंट्स किए हैं तो भाई मैं अभी इस काबिल नहीं हूँ कि मैं किसी की प्रमोशन करूँ। 5000 मेरे सब्सक्राइबर हैं, मैं कितनों की प्रमोशन कर सकता हूँ? अभी मैंने स्टार्ट किया हुआ है चैनल, तो जब मैं इस काबिल हो जाऊंगा कि मैं प्रमोशन करूंगा तो किसी पर इसका इफ़ेक्ट होगा तो मैं इंशाल्लाह ज़रूर करूंगा, लेकिन अभी अभी के लिए सॉरी, तो कोई नाराज़ मत होइएगा, अभी मैं इस काबिल नहीं हूँ। तो उसके बाद जी Abdul Razzaq, nice, thank you sir. उसके बाद Shaukat Khan cricketer, I hope लिखा है, I hope so, thank you sir, I hope आपने लिख दिया। उसके बाद अवैस खान, आप कौन सी सिटी से हो? तो मैं शोरकोट सिटी डिस्ट्रिक्ट झंग से हूँ। उसके बाद मज़हर बलोच ने किया हेल्प कर दें भाई। तो भाई मैं पहले ही कह चुका हूँ कि अभी I am a growing YouTuber, अभी अभी स्टार्ट किया है तो इस काबिल नहीं हूँ। अभी अभी तो खैर स्टार्ट नहीं किया, मैंने काफ़ी स्ट्रगल किया है, 1.5 साल लगाया मैंने इस काम के लिए, लेकिन मैं इतना यानी कि मेरी अभी ऑडियंस नहीं है कि मैं प्रमोट करूँ और आपकी कोई मदद हो जाए। तो इससे अच्छा है कि अभी आप खुद मेहनत करें, अपने पाँव पर खुद होने खड़े होने की कोशिश करें, तो आपको भी मज़ा आएगा और लोगों को भी मज़ा आएगा। उसके बाद सराइकी चैनल, आप क्या काम करते हैं? तो भाई मैं पढ़ता हूँ। उसके बाद उमर मुइज़, आप कहाँ रहते हैं? मैं शोरकोट में रहता हूँ, शोरकोट सिटी डिस्ट्रिक्ट झंग में। उसके बाद इरीनिया इको विलीविया, इस तरह का कोई नाम है, अजीब सा है, मुझे समझ नहीं आ रही, सॉरी अगर मुझे पढ़ना नहीं आ रहा इसका। चलो इन्होंने हेलो वसीम लिखा है, hi hello hi hello hi. तो गुलशन व्लॉग्स, वाह जी वाह, मेरा नेम ले लें। तो गुलशन व्लॉग जी आपका नाम ले दिया है, ऐश करें। इरफान सियाल ट्रीट, तो ट्रीट भाई किस चीज़ की आप लेना चाह रहे हैं? मेरे चैनल की monetization की, तो भाई ज़रूर देंगे इंशाल्लाह।
आफ्ताब बालोच, आपकी फैमिली mintoo क्यों है, मतलब mintoo के मीनिंग्स क्या हैं? तो भाई mintoo के मीनिंग्स कुछ नहीं है, जस्ट ये भाई ने यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया था तो उन्होंने mintoo के नाम से स्टार्ट किया था, तो बस वहीं से बात बढ़ती बढ़ती अब mintoo के नाम से पड़ गई है हमारी फैमिली, तो इसलिए हमारे चैनल के साथ mintoo आ रहा है, कोई ख़ास लॉजिक नहीं है। उसके बाद Rubina Tahir, which mic do you use? जी तो मैं बोया का M M one mic use करता हूँ, अभी भी लगाया हुआ है। मोहम्मद खटक ने पूछा है, बंदा जब कामयाब हो जाए तो पहले वाला भूल जाता है और गरूर करता है, बाकी बात आपका व्लॉग अच्छा है। तो पहली बात ये कि भाई ना हम गरूर करते हैं, ना करेंगे, ना इंशाल्लाह आगे करेंगे और ना ही किया है कभी। तो बाकी बात आपने ये कहा कि मेरा व्लॉग वीडियो अच्छी थी तो उसके लिए thank you. उसके बाद फैसल मुगल, आपने अपना यूट्यूब चैनल कैसे बनाया? तो ये मैंने डेढ़ साल पहले तकरीबन स्टार्ट किया था। भाई तसव्वुर ने चैनल बनाया था तो मैंने भी साथ बनाया, लेकिन स्टडी की वजह से मैं कुछ स्लो पड़ गया था, लेकिन अब फिर से स्ट्रगल की और इंशाल्लाह कामयाब हो गया हूँ और आगे भी अल्लाह कामयाब करेगा आपकी दुआओं से, आपकी प्यार से। Village home vlogs good, thank you. उसके बाद ज़ल्मी ज़ालिम नाइस, thank you sir. उसके बाद अलीशबा मोहसिन, ब्रो मुझे अपना चैनल प्रमोट करवाना फ्री में कैसे करवाऊँ? तो फ्री में चैनल प्रमोट करवाने का कोई फ़ायदा नहीं, आप खुद मेहनत करें, अच्छे वीडियोस बनाएं और इंशाल्लाह एक ना एक दिन आप वायरल हो जाएंगे, हिट हो जाएंगे आपकी वीडियोस, तो फिर आपको मज़ा भी आएगा अपनी मेहनत का सिला पाने में। उसके बाद Noor Butt makeup and vlogs ने कहा है ग्रेट वर्क भाई, प्लीज़ आप भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, आपकी अम्मा भी बहुत अच्छी हैं, वीडियोस बनाती हैं। जी thank you ma'am Noor Butt, आपने ये कमेंट किया। बाकी समझ लें कि मैंने आपका चैनल आज सब्सक्राइब नहीं बल्कि पहले का ही किया हुआ है। उसके बाद साजिद ज़मान कहते हैं, साजिद ज़मान तनौली मेरा नाम लेना। जी साजिद ज़मान तो आपका नाम मैंने ले दिया। बाकी मेरी शादी, जल्दी शादी करें और अम्मी को रेस्ट रेस्ट दें और मेरे कमेंट का ज़रूर जवाब दीजिएगा। जी तो मैंने आपके कमेंट का जवाब दे दिया। शादी भी मैं कर लूँगा जब मैं अपनी बीवी को संभालने लायक, मीन्स कि मैं जब एक्सपेंडिचर बेयर करने काबिल हो जाऊँगा तो शादी भी कर लेंगे। और साजिद ज़मान ने ये कमेंट किया था जी। उसके बाद bro I am your subscriber, thank you Usman Baba, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया। उसके बाद अब्दुल हसीब, आप किस शहर में रहते हैं? तो मैं पहले ही बता चुका हूँ कि डिस्ट्रिक्ट झंग तहसील शोरकोट में रहता हूँ। उसके बाद अनीला नजमी, ओके जी ma'am thank you okay. Kiran Adnan vlogs good work भाई, thank you Kiran Adnan vlogs. Take Ayan nice, thank you take Ayan. उसके बाद Mohammad Bilal bro which mobile you phone you use? तो मैं Redmi Note 8 Pro use कर रहा हूँ और अभी भी ये वीडियो उसी से बन रही है।
Daily routine food secrets, great sir, thank you sir. उसके बाद रुबीना ताहिर, आपको अपना यूट्यूब चैनल प्रॉपरली ग्रो करने में कितना टाइम लगा? तो डेढ़ साल यानी कि 1.5 ईयर्स मुझे लगे अपना चैनल ग्रो करने में। फैसल मुगल, आप अपनी तालीम के बता बारे में बताइए। तो मैं engineering कर रहा हूँ यूईटी टैक्सला से, एनवायरमेंटल engineering कर रहा हूँ। तो इस तरह के मेरे से मुझसे काफ़ी लोगों ने क्वेश्चन पूछे हुए थे, तो ये सब के लिए हो गया जी। उसके बाद very good Safia Qureshi, thank you ma'am. उसके बाद Aliya Mubashir vlogs, nice, thank you ma'am. उसके बाद यासमीन अवान, सलाम, आपने कहा कि कोई हेल्प चाहिए तो मेरी रिक्वेस्ट है कि मुझे सपोर्ट करो प्लीज़। तो हेल्प मैंने ये सेंस में कहा था कि, कि गाइडेंस चाहिए आपको तो वो मैं दूंगा, ये नहीं कि मैं आपको प्रमोट करूं, क्योंकि मैं छोटा सा यूट्यूबर हूँ, मेरे से अभी इतनी ऑडियंस नहीं है कि मेरा इन्फ्लुएंस पड़े आपके प्रमोट मेरे प्रमोट करने से। तो फ़िलहाल आप खुद कोशिश करें, इंशाल्लाह जब हम इस काबिल होंगे तो हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे। उसके बाद शाहिदा नगरा नगारा नगरा शायद, nice video, thank you ma'am. उसके बाद Naina Zari official, nice video, thank you. उसके बाद cook in style with Alia ने कहा है आप मुझे शाउट आउट दे दें। जी cook in style with Alia, यही आपके लिए शाउट आउट हो गया। अगर आपको लगता है कि मेरे शाउट आउट से आपको कोई फ़ायदा पड़ सकता है या असर हो सकता है मेरी बात का, तो ये आपके लिए शाउट आउट हो गया। उसके बाद रुबीना ताहिर, जो गर्ल ऑन कैमरा आकर वीडियो नहीं बना सकती लाइक मी, वो इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पर वॉइस ओवर करके यूट्यूब को ग्रो कर सकती हैं अच्छे से। जी ज़रूर, कोशिश करते रहें तो हर चीज़ हासिल की जा सकती है। अच्छी वीडियोस बनाएं, अच्छी एडिटिंग करें तो ज़रूर बन जाएंगे, लेकिन कोशिश करें कि खुद कैमरे के सामने आएँ, क्योंकि जो अपना इन्फ्लुएंस फेस से पड़ता है वो वैसे नहीं पड़ता। उसके बाद आमना ख्वाजा ख्वाजा, उन्होंने पूछा your dream, your age, your qualification, your favourite food, colour, interest, memories. उन्होंने तो दुनिया जान के सारा कुछ पूछ डाला। चलो अच्छी बात है पूछा। तो एज मेरी मैंने पहले बता दी, क्लास क्वालिफिकेशन भी बता दी, फेवरेट फूड मेरे पोटैटोज़, आलू यानी कि समोसा हो गया, इस तरह की चीज़ें, फास्ट फूड कह सकते हैं आप। उसके बाद कलर ब्लैक हो गया, इंटरेस्ट मेरा यूट्यूब में ही चल रहा है, और शादी करने का प्लान भी इंशाल्लाह जल्दी बनाएंगे जब इस काबिल हो जाएंगे। उसके बाद फ़ायज़ा का किचन, आप क्वालिफ़िकेशन कितनी है, आगे क्या स्टडी कर रहे हैं? तो अभी मैं engineering ही कर रहा हूँ, इन्वायरमेंटल engineering यूईटी टैक्सला से, तो अभी कंटिन्यू है, लास्ट ईयर चल रहा है। आप कौन सी यूनी में पढ़ते हैं? यूईटी टैक्सला में, अयान अज़हर ने पूछा है जी। उसके बाद action design, I am Javeria from Malakwal, क्या स्टडी करते हैं, कहाँ पढ़ते हैं, भाई काइंडली शेयर कर रहे हैं। यूईटी टैक्सला में पढ़ता हूँ, इन्वायरमेंटल engineering कर रहा हूँ, लास्ट ईयर चल रहा है। उसके बाद टिंकी टिंक्स वीगा, मुझे क्या दोगे? तो आपको दुआ दूंगा, अल्लाह आपको कामयाब करे और अच्छी ज़िंदगी गुजारने की तौफीक दे। तो यूनुस अवान, मैं आपकी सब वीडियोस देखती हूँ, thank you thank you, आप मेरी वीडियोस देखते हैं। उसके बाद मोहसिन अहमद ने पूछा है कि उन्होंने काफ़ी सारी लंबी सारी तफसील लिखी है जो मुझे समझ आई है कि आप मगरूर नहीं हैं और आपकी आदत वाकई में ही ऐसी है या सिर्फ शो ऑफ करते हैं। तो भाई मैं मगरूर नहीं हूँ, रियल में ही ऐसा हूँ और इंशाअल्लाह ऐसा ही रहूँगा। उसके बाद कौन से कौन से जगह रहते हैं, तो मैं शोरकोट सिटी में रहता हूँ। उसके बाद यकीनन हम आपसे मिलना चाहते हैं और ये भी कहा है कि कराची आकर व्लॉग बनाएं, तो इंशाल्लाह जिस दिन अफोर्ड कर सका कराची भी आकर व्लॉग्स बनाऊंगा। और मीट मिलने की बात कर रहे हैं तो ज़रूर जब इस काबिल हुए तो मैं आपसे मिलने भी आऊँगा या आप मुझे मिलने आएंगे। उसके बाद सियाल टीवी मेरा फ़ख्र कैसे है आप, मेरे सियाल फैमिली जीते रहो। Thank you Sial TV sir, मैं ज़बरदस्त हूँ, आप भी अल्लाह के करम से शुक्र ज़बरदस्त होंगे। उसके बाद जी rose and lilies, I want to ask how to edit voice over videos, please reply. तो मैं काइन मास्टर यूज़ करता हूँ, काइन मास्टर पर ही वॉइस ओवर करता हूँ। यूट्यूब से कोई वीडियो देखें इंशाल्लाह आपको सारी समझ आ जाएगी। उसके बाद हुमा अफाक ने कमेंट किया, thank you, आपने मेरी रिक्वेस्ट पूरी की कि QnA video बनाई। तो वो कह रही हैं कि सारे क्वेश्चन जो हैं लोगों ने पूछ लिए हैं, तो मैं अभी सोचती हूँ कि मैं कौन सा पूछूँ। जी आप सोचें, इंशाल्लाह मैं आंसर दूंगा। एक भाई कह रहे हैं बूटा फ्राम सरगोधा, मैं तसव्वुर भाई से मिलना चाहता हूँ, तो इसके लिए आपको उनसे राब्ता करना पड़ेगा, मैं इस बारे में फ़िलहाल कुछ नहीं कह सकता। एक भाई कह रहे हैं डॉक्टर महमूद अहमद, मैं स्टूडेंट हूँ और आप ये सब कुछ कैसे मैनेज करते हैं कि स्टडी भी और यूट्यूब भी। तो भाई इसमें काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। अगर मैं रियलिटी अपनी लाइफ की रूटीन बताऊँ तो मैं सुबह स्टार्ट करता हूँ, पढ़ाई भी तीन बजे तक मेरी स्टडीज़ होती हैं, उसके बाद फ्री होता हूँ या कभी पहले फ्री हो जाता हूँ तो वीडियोस भी साथ बनाता रहता हूँ और ऑलमोस्ट मैं नौ बजे रात के फ्री होता हूँ। फिर मुझे सुकून आता है कि अब मैं कुछ अपनी अपनी लाइफ की एक्टिविटीज़ करूँ। उसके बाद हुमा फाक कहती हैं जी मुझे ये पूछना है कि आप एजुकेशन कंप्लीट करने के बाद पाकिस्तान को सर्व करेंगे या अब्रॉड जाएंगे। तो मैं इंशाल्लाह पाकिस्तान को ही सर्व करूँगा और पाकिस्तान में ही रहूँगा और पाकिस्तान के लिए ही कुछ करने की कोशिश करूँगा। नीलम फिरदौस ने पूछा कि आप मुनव्वर भाई की फैमिली जो है वो आपके साथ रहते हैं या तसव्वुर भाई की तरह सेपरेट रहते हैं। तो मुनव्वर भाई हमारे साथ ही रहते हैं। उसके बाद आपके अखराजात कहाँ से आते हैं, ये पूछा है कामरान मलकवा मलकानी ने। तो मेरे अखराजात मेरे पेरेंट्स भी करते हैं और मेरे भाई भी करते हैं। M J gaming thank you, उन्होंने अच्छी बेस्ट विशेज़ दी हैं तो thank you sir. उसके बाद फौजिया काशिम ने पूछा है कि monetization के लिए क्या क्राइटेरिया है, तो वन थाउजेंड सब्सक्राइबर होने चाहिए और फोर थाउजेंड वॉच आवर्स होने चाहिए। तो उसके बाद ये क्राइटेरिया आपका चैनल monetization के लिए रिव्यू में रिव्यू में चला जाएगा। उसके बाद इजी कोक एंड व्लॉग ने पूछा नाइस शेयरिंग, अल्लाह आपको कामयाब करे, thank you sir. उसके बाद गोरिया व्लॉग ने पूछा don't have a question, हम बस इतना जानना चाहते हैं कि तीनों भाई भाभी हम ही पाकिस्तान के नाम रोशन कर रहे हैं और अपनी पंजाबी सादा कल्चर के साथ। तो शुक्रिया सर, आपने हमें इस काबिल समझा कि हम पाकिस्तान के लिए कुछ कर रहे हैं। इसी तरह बाकी भी काफ़ी लोगों ने तनवीर हुसैन, पैंथर प्रोडक्शन, उसके बाद एम जेड जी व्लॉग्स, उस तरह के दरख्शां नाज, सब ने बेस्ट विशेज़ दी हैं, तो उन सब का शुक्रिया।
तो उसके बाद बचपन की कोई ऐसी बात जो आपको याद आके आपको हंसी आती हो और बस, ये किसने पूछा? सारा खान ने। तो जो मुझे अभी तक याद आती है कि मेरे पीछे एक बार कुत्ता पड़ गया था और मैं इतना भागा था कि कुत्ता मेरे <laughs> मैं कुत्ते से आगे निकल गया, समझ लें वो बहुत फ़नी बात थी जो जब भी मैं सोचता हूँ तो मुझे हंसी आ जाती है। तो यही कुछ क्वेश्चन थे, कोई अगर रह गया तो वंस अगेन उसके लिए सॉरी। तो वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है तो आप शायद बोर ना हो जाएं, लेकिन कोशिश कीजिएगा वीडियो को आपने सारा देखा हो। जिन्होंने देखा है उनके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, और जिन्होंने नहीं देखा उनके लिए भी शुक्रिया। तो मुझे इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे किसी नए ट्विस्ट के साथ, नए वीडियो के साथ। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेयर कीजिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।